तो आज हम जारे हैं नुफूस के लिए नुफूस के लिए नुफूस में एग्रेट रिषिश्चिक करवाना होता है कोई की घर आप रैट पर लेते हैं या बाय करते हैं उसके बाद आपना इभास जो है अपना इभास करवाना होता है तो अभी हम जारे हैं नुफूस और हमारी जो पाइमेंट आई है वोई चेक मेजे में आई है यहां से 10 km दूर है तकरीब बीस मिनिट की ट्राइफर है तो अभी हम घर से निकल चुक है और टैक्सी में बेट गए है और अभी हम नम्मार्मारा पार्क से गज़र रहे हैं तो टोटल यह 15-20 मिनिट का रास्ता था लेकिन पूरे रास्ते की में वीडियो तो मैंने बना ली थी लेकिन अगर मैं अप्लोड करता था वीडियो बहुत लंबी हो जाती इस वजह से मैंने कुछ क्लिफ्स दरूर इसमें एड़ कर दिये क्योंकि मौसम जो था बहुत ही प्यारा था जिसका मेरा बिल्कुल भी दिल नहीं कर रहा था कि में यह वीडियो यह यह रास्ते की वीडियो इसमें एड़ ना करूं एनिवेज आप भी देखें और इंजॉय करें मौसम वाकि इसमें में ही अच्छा लगेगा अच्छा लगेगा क्यां अच्छा अच्छा खुद्स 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 तो विर कर शुद्स तो इस लाइबरियरी की बात तो चले हम बात में करेंगे लेकिन यहां आने के बात हमें पता चला के हमारा जो टिस्टिक है उनकी यहां पर रिजिस्ट्रेशन नहीं हो सकती बेशक हमें यहां के अपाइटमेंट मेली हो और हमें वापस अपने ही जिस्ट्रिक जाना होगा तो यहां से वह ज्यादा दूर तो नहीं है लेकिन फिर भी हम यहां आ तो गए थे और आने के बाद अब हमारा आना जाया नहों इसलिए हमने सोचा चलें अब हम यहां आए हैं तो ब्यूग चेकमेजे ही एक्स्प्लोर करते हैं तो उसके बाद हमने डिसाइड किया बाइवाप जितना हम एक्स्प्लोर कर सकते हैं वो करते हैं जब हमने यहां से गूगल मैप चेक किया तो करीबी काफी अच्छी जगें थी जो के हम एक्स्प्लोर कर सकते थे अब यह हम पहुंच चुके हैं भूग चेकमेजे के कलचल पार्क में यह पार्क है बहुत ही समंदर के साथ है यह चोटा सा पीस है समंदर था ज्योंकि यहां पर उस बिरिज के साथ है तो मैं भी आपको उपला कर दो है वह पीछे जो मेरे प्रीज है वह है और इसके बैक साथ पे भी समंदर है और इस सरफ पी समंदर है और जिस प्रीज पे खड़ा हूं इसके सामने समंदर है तो भी हम बोर्ट्स वाजी साथ चलते हैं अबी तो दिखें हैं वहां पर क्या सुने है और बोर्ट्स के किराय वगएरा क्या है और कित्रे में वह हमें एक टूर करवाते हैं और नहीं देर का टूर हमगा अरुब लगएरा लगरा लगभा लगजिए लगएर झाल जा झाल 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 कौन सी बोट में? वार्वेंट की जोइंट इसका हम पहले पाइक हो पाइडी हो अलिक इस्तंभोल काड वाली हो यहां नहीं है यहांस की बिड़ल्गंचित Leon के जब गन्याजी बर्स्पंट क्या जबला यहांवार्वेंट उन्याजी की आंडा़्फडन कर दो प्रहीं हो आंड़λιोव नहीं कि आप टो कि अ तूल हो यहांसion झाल यहांसित्स आंड़न बोर्ट चलाएं बोर्ट चलाएं बोर्ट चलाएं बोर्ट चलाएं जोनों हाँ ऐसे हैं बार्ट चलाएं हाँ आपक आहें हाँ तो यह पार्क भी बिल्कु समंदर के साथ ही है और इस पार्क में एक बहुत कदीम बिरिज बना हुआ था और इस यूजल यह आइस क्रीम वाले मुझूद थे जो के रामे बादी करते हैं अब इस इस बहुत ही जादा पसंद आ गया तो बस अब जहां यह जाते हैं तो इनको यह आइस क्रीम ना खाए ना खाए यह जैसी भी यह फर गड़ और उनको यह इस क्रीम चाहिए तो बच्छों ने तो खूप लिए किया और कर रही रहते तो यहां से पार्क से वापसी में हम भोगोंने सोचा चलते हैं चलें अभसाहिल की तरफ तो साहील की तरफ जा रहे हो तो वही लाइबरेरी हमें फिर नज़राई उन बैक व्यथ्य तरह उपन फिर हमने पी फैसला ह Wellness हम जाते हैं लाइबरिरी ती तो बहुत चोटी सी लेकिन बहुत ही इच्छे तरीके से और बहुत ही खुशुरत अंजाज में इसको सेट किया हुआता है काफी देर तक यह लाइबरीरी का माइने करते रहें जिसमें के किच्छन भी था मतलब अगर आप यहां रीडिंग के लिए आते हैं तो यहां एक किच्छन था और चाय वगयरा आप खुद बना सकते हैं छोटा से कांफरेंस रूम था तो यहां से लाइबरीरी से फारिक होने के बाद हम साहिल के तरफ निकल दिये तो हमें यह साहिल के तरफ जाने के लिए इफाइव जो है वो क्रॉस करके जाना पड़ा तो वहां से जब हम चले तो हमें यह रास्ते में जिस्ट वाक करते हुए हमें यह पार्क नजर आई यह एक जिगा नजर आई तो यह भी कापी वे रहे खुबसूरत थी और इसके साथ ही एक फुटबॉल इस्ट्रीडियम है फुटबॉल ग्राउंड है यह होकी तो यहां खेलते नहीं फुटबॉल का ही होगा तो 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 यह देखिए बहुत खुबसूरत बिल्डिम और बहुत प्यारा मॉसम था पुराना है ना विंटेज है यहां जाता है यहां जाता है पानी थंडा है यहां बच्चों ने यहां बहुत इंजाए किया और यहां की मुझे सबसे अच्छी बात जो लगी यह चोटा से एक साहिल था बट यहां पर भी लाइफ गार्ड मुझूद थे वो भी तीन चार और उनकी एक जेट स्की भी थी एंफ और एमिर्जेंसी तो पूरे दिन की इस सारी थकान के बात मेरा तो भूग से बहुत प्रिश्टरंट देखे और आखिर कार मैंने फिर यह रेस्टरंट चूज किया क्यूंकि इस रेस्टरंट में था सबसे स्पेशल खाना यानि के मुझे जो पसंदे नॉर्मली खाना क्यूंकि इनकी खाने तो खाखा के में हम तंग आ गय थे तो यह था जनाब आली कीमा पर पराठा जिस पे भी इस पेशली मतलब मैंने बोला इस पे आउयल डेवल लगा दीजेगा महरवानी फरमा कर क्यूंकि यह लोगते बगएर उलके खालेते हैं तो कीमे वाला जो है यह मेरा पराठा रेडी हो गया और यालू का पराठा रेडी हो रहा है और कीमे का पराठा जो है बहुत ही मज़ेका था बहुत ही टेस्टी जो के मैंने फिर मैंने और्डर की इसके साथ तही क्यूंकि बिल्कुल रोखा तो हम खुच भी नहीं खाते है पाकिसानी माशालल काफी मज़ा आया हमें एक पाकिसितानी फैंमिली भी वहां पर मिली और नोग ने हमारा साहती थी तो खुब एंजाय किया न लोगों न भी और हमने भी और अगर हम अके लिए होते हो सकता है शायद हम वापिस चले जाते लेकिन और यह लोग भी उपने घ चीज़े बिलकुल फ्रेश थी ताज़ा थी और बच्चों ने भी बहुत इंज़ाए के खाने को और तो यहां आके बहुत ही अच्छा फील हुआ मैं बिलकुल रिकमेंड करूंगा अगर आप इस्तंबोल आते हैं और मुनासिब कीमतों में अच्छा खाना और अच्छी जग खुमना चाहते हैं तो इस तरफ का रुख जरूर करें ना के सिर्फ तक्सीम और सुल्ताने मतवारी साइड आप खुमते रहें यह साइड भी बहुत खुबसूरत थी यहां तमाम खाने पीने की चीज़ें बिलकुल नॉर्मल रेट में थी और यहां पर टैक्सी वाले जो ह के मॉल्स्ली लोग कमप्लेइन करते नज़राते हैं तो बस फिर आज के लिए इतना ह зд मिलते हैं नेक्स विलोग में सबसे ज़रूरी बात जो आज को यही है अगर आपने अभी तक मेरे चैनल सब्सक्राइब नहीं किया ए तो प्लीज मेरेज चैनल सब्सक्राइब जयरू प्रेस कर दे। THANK YOU